असलाम लेकम स्टुडेंट्स सोशल एंट्रपनियोर्शिप की दुनिया में बहुत सारे लोग जो नए इनोवेटिव आइडियाज के साथ हेंटर होते हैं या किसी कौस के लिए कुमिट करते हैं उनको अमूमन पता नहीं होता कि वो कहां से शुरू करें या उन्होंने कैसे प्रोसीड करना है आज हमारे पास काम्याब सोशल एंट्रपनियोर्शिप की जो स्टोरीज हैं अगर आप उनको गो थू करें तो अंदाज़ा होता है कि इस लॉंग लिस्ट अफ्रेस्टरेशन्स फेल्वर्स रेपटिशन्स बहुत सारे घपले और बहुत सारे प्रॉब्लम्स और बहुत सारे मसायल्स हैं जिन से गुजर के आज वो काम्याब सोशल एंट्रपनियोर्शिप बने हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वो काम करने का इस काम को करने का कोई तरीका नहीं है कोई की स्टेप्स या स्ट्रेटेजीज नहीं है इस lecture में हम उन तरीके कार पर बात करेंगे जो social entrepreneurs जो हैं वो गुजरते हैं जिसमें से अपने venture को काम्याब बनाने के लिए अमूमन social entrepreneurs जो हैं उनके पास entrepreneurship की कोई training नहीं होती उनके पास कोई formal जैसे आप business education पढ़ सकते हैं या आप human resource में training करते हैं या और कोई training आपकी education होती है social entrepreneurship की इस तरह की अवल तो कोई training है नहीं और अगर है तो वो लोग जिनके पास innovative ideas है या जिनका कोई passion है किसी social cause के लिए उनको जिन्दगी में ऐसा मौका नहीं मिला होता वो कहीं और कुछ और करने में इतने मसरूफ रहे होते हैं कि वो सीख नहीं पाते so basically they learn on the go वो अपने trial and error से अपनी गलतियों से सीखते हैं आपको याद होगा जब हमने BRAC और Grameen Bank की case studies आप से share की थी तो ये बात हुई थी कि उन्होंने कई दफ़ा कई products introduce करवाई कुछ उसमें से fail हुई कुछ जो है कामयाब हुई जो कामयाब हुई उनका analysis किया उनको बेहतर बना के दुबारा launch किया तो ये सारा process जो है वो करके आज ग्रमीन bank वो है जो वो है और उसकी एक identity है social ventures पे काम करने के लिए या social causes को follow करने के लिए steps की एक cycle है basically it's not a series of steps के एक के बाद दूसरा एक cycle है जिसको आपके एक point से शुरू करते हैं और फिर वहीं पर आकर दुबारा आप उस पर चलने लगते हैं it starts with envisioning कोई idea है एक कोई vision है जो किसी social entrepreneurial mind में आता है उसको वो किस तरह से implement करेगा वो उसके बारे में सोचते हैं उसके बाद वो उसको analyze करते हैं उसके बाद formulation of plan करते हैं फिर उसको action में लाते हैं या implement या execute करते हैं execution जाहिर है require करती है evaluation देखने के लिए किया कामयाब हुआ क्या कामयाब नहीं हुआ कहां पे बहतर करने की जरूरत है कहां से lesson learn किया जा सकता है और evaluation के बाद जो successes हैं जो कामयाबियां हैं जो strengths हैं उनको लेकर उस program या उस venture को sustain करने की कोशिश की जाती है जो चीजें जो ideas अब implementation में आ के sustain हो जाते हैं वो कोई need को पूरा कर देते हैं तो फिर कोई नई need या तो emerge हो जाती है या कोई निया idea या नई innovation आ जाती है जिसके लिए फिर से envisioning से circle दुबारा start हो जाता है या cycle जो है वो दुबारा से start हो जाती है ये short term के लिए भी यही cycle है और long term बड़े projects और programs के लिए भी यही cycle है आप one time एक fundraiser करना चाहते हैं किसी cause के लिए तो जाहर है एक idea है जिसको आप envision करते हैं कि यह वो cause है जिसके लिए मैं कुछ करूँ आप उसके लिए plan करते हैं कि आपू किस तरह से इसको achieve करना है और fundraiser करना है उसका एक plan formulate करते हैं और फिर उसको implement करते हैं उस पर action लेते हैं और जब आप fundraising कर चुकते हैं तो फिर बैठ के उसे evaluate करते हैं कि क्या अच्छा किया, क्या ठीक किया, क्या गलत किया, क्या बुरा हुआ और अगर आपकी effort काम्याब हो तो आप दुबारा भी वैसी attempt करते हैं किसी और काम के लिए या उसी काम के लिए इसी तरह long term में यही cycle होती है कि आप एक organization शुरू करना चाहते हैं आप एक social venture या एक business जो है, social cause के साथ शुरू करना चाहते हैं तो same cycle है जिसको आप follow करते हैं इसमें कुछ key elements जो है, वो एक mission statement है यानि आपका vision जो है, उसको आपने किसी concrete form में कैसे लाना है वो आपकी mission statement बताती है एक strategic या business plan important है अगरचे social entrepreneurs on the go सीखते हैं लेकिन फिर भी वो किसी basic plan के साथ एक fundamental blueprint के साथ शुरू करते हैं कि वो क्या करने जा रहे हैं फिर जब काम को शुरू कर लेते हैं तो governance के issues हैं, management के issues हैं उस हवाले से जो action है उसको day to day basis पे monitor करना और फिर end पे उसको evaluate करना social entrepreneur जो है उसका इनसानों के हवाले से जो उसकी theories हैं उसकी जो basic assumptions हैं जो वो लोगों के बारे में, moisture के बारे में social problems के बारे में रखता है वो बहुत ज्यादा impact करती है इस सारे process को for example, अगर एक social entrepreneur जो है उसका ख्याल है कि लोग anticipated gain को से attract होंगे तो वो rational logical arguments देता है लोगों को कि आपको इस काम से ये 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 फाइदा होगा लेकिन अगर social entrepreneur जो है उसके ख्याल में लोग anticipated loss या failure से डर के किसी काम को करते हैं या उसके तकलीफ से करते हैं तो फिर वो अमोमन emotional appeal जो है उससे design करते हैं अपने products को अपने services को So basically learning by doing है अपनी गलतियों से सीखने का आमल है social entrepreneurship और hardware सीखने का आमल है लेकिन कुछ steps हैं कुछ strategies हैं जिनको social entrepreneurs consciously या unconsciously follow करते हैं Namely उसमे envisioning, formulating, taking action, evaluating and sustaining the social venture जिनको हम अगले modules में details से cover करेंगे Thank you